So hello guys welcome back to the new video तो गाइस आज की डेट में बजाज ऑटो ने अपनी launch कर दिया है new Bajaj Pulsar N two fifty बाकी जो बाइक में फीचर दिए गए हैं ना तो भाई आप उनको सुनकर ना बिल्कुल पागल हो जाओगे, क्योंकि भाई इस प्राइस रेंज में इतने सारे फीचर इस बाइक में देना भाई काफ़ी मुश्किल चीज़ है और कंपनी के लिए। बट यहाँ पर बजाज ऑटो ने करके दिखा दिया है। तो आज की वीडियो में दोस्तों Bajaj Pulsar N250 के बारे में आपसे काफ़ी सारी बातें शेयर करेंगे। तो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब करना। तो चले वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो गाइस फाइनली launch हो चुकी है Bajaj Pulsar N250 और इस बाइक को तीन कलर में यहाँ पर launch किया गया है। तो यहाँ पर जो इस बाइक का पहला कलर है वो है दोस्तों व्हाइट कलर और यहाँ पर व्हाइट और ग्रे कलर का आपको कॉम्बिनेशन इस बाइक में देखने को मिल जाता है। बाकी जो सेकंड कलर है वो है यहाँ पर ब्लैक कलर। तो यहाँ पर आपको red plus glossy black colour का कॉम्बिनेशन इस बाइक में आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो बाइक का थर्ड कलर है वो है दोस्तों ये। तो यहाँ पर आपको ना red plus grey plus white यहाँ पर कलर कॉम्बिनेशन इस बाइक में देखने को मिलता है। तो आपको इन तीनों में से कौन सा कलर इस बाइक का बढ़िया लगा तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। बाकी दोस्तों बात करते हैं कि इस साल बाइक में क्या कहना अपडेट हमें देखने को मिले। तो यहाँ पर गाइस आपको ना बाइक के फ्रंट में आपको इस बार newly design USD fork suspension आपको देखने को मिलेंगे, जो कि दोस्तों यहाँ पर गोल्डन कलर में दिए गए हैं। और ना इन सब की वजह से जो बाइक का लुक है वो काफ़ी बढ़िया हो चुका है। बाकी इस साल आपको नए ग्राफिक बाइक में दिए गए हैं। और बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको ना कुछ इस तरह का काफ़ी प्यारा कंसोल इस बाइक में आपको देखने को मिलेगा। और ना कंसोल में पर दोस्तों काफ़ी सारे फीचर आपको देखने को मिलेंगे, लाइक आप इस कंसोल को ब्लूटूथ के ज़रिए अपने फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर turn by turn navigation, call assist, SMS notification और आपको ऐसे काफ़ी सारी जानकारी अपने कंसोल में यहाँ पर शो हो जाएँगी। बाकी ना इस बार इस बाइक के अंदर और भी काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं, जैसे कि इस बार आपको ना तीन राइडिंग मोड इस बाइक के अंदर देखने को मिलेंगे। और ना ये चीज़ पहले इस बाइक के अंदर नहीं थी। तो यहाँ पर तीन तरह के राइडिंग मोड है, जैसे कि rain mode, ride mode, road mode. और यहाँ पर आप इन मोड को यहाँ पर ऑन ऑफ़ कर सकते हो। और वो जो कंट्रोल है वो आपको यहाँ पर हैंडल बार पे यहाँ पर दिए गए। इसके अलावा दोस्तों ना आपको ना बाइक के अंदर इस बार ट्रैक्शन कंट्रोल भी यहाँ पर देखने को मिलेगा, जो कि दोस्तों इस सेगमेंट की पहली बाइक में है। और ये ना पहली बाइक इंडियन मार्केट के अंदर होने वाली है, जिसका जो एक्सशोरूम प्राइस है वो डेढ़ लाख के आसपास है। और इस बाइक के अंदर हमें ट्रैक्शन कंट्रोल यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा rear wheel lift off protection system भी आपको बाइक के अंदर देखने को मिलता है। जैसे कि दोस्तों कई बार क्या होता है, हम सडनली बाइक की फ्रंट ब्रेक अप्लाई करते हैं काफ़ी हाई स्पीड में, तो कई बार क्या होता है हमारे जो बाइक का रेयर व्हील है वो थोड़ा सा उड़ जाता है, जिससे दोस्तों आपको जो बाइक का बैलेंस है वो कई बार बिगड़ जाता है। तो यहाँ पर Bajaj Pulsar N250 case में यहाँ पर नहीं होने वाला है। इसके अलावा दोस्तों इस बाइक के इंजन के बारे में अगर हम बात करें ना, तो यहाँ पर इस बाइक में ऑफ़र किया हुआ है 249 CC single cylinder four stroke air and oil cooled engine. और ये इंजन प्रोड्यूस करता है 24.5 पीएस की मैक्सिमम पावर और आपको बाइक से 21.5 न्यूटन मीटर का यहाँ पर मैक्सिमम टॉर्क आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों इस साल इस बाइक का जो टायर प्रोफ़ाइल है वो भी यहाँ पर इंक्रीज कर दी गई है। तो यहाँ पर जो current model Bajaj Pulsar N250 का सेल होता था उसके में फ्रंट में देखने को मिलता था 100 mm सेक्शन का टायर और यहाँ पर रेयर में 130 mm सेक्शन का टायर आपको देखने को मिल जाता था। बट दोस्तों यहाँ पर जो नया मॉडल आज की डेट में इस बाइक का launch हुआ है उसके में फ्रंट में देखने को मिलेगा 110 mm सेक्शन का टायर और आपको यहाँ पर रेयर में 140 mm सेक्शन का टायर आपको देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा दोस्तों जो बाइक का व्हील बेस है वो इस बार यहाँ पर 9 mm छोटा कर दिया है और जो बाइक की सीट हाइट है वो 5 mm के आसपास की इंक्रीज हो चुकी है और जो बाइक का कर्व वेट है ना वो भी दोस्तों यहाँ पर दो किलो के आसपास का इंक्रीज हो चुका है। और यहाँ पर बात करते हैं इस साल इस बाइक के एक्सशोरूम प्राइस के बारे में, तो यहाँ पर गाइस प्राइस के मामले में ना बजाज ऑटो ने आज तक हमें बिल्कुल भी निराश नहीं किया है। तो जो इस बाइक का प्राइस है वो सिर्फ़ यार काफ़ी कम इंक्रीज हुआ है और आज की डेट में ये वाली बाइक आपको one lakh fifty one thousand के आसपास की एक्स प्राइस पर पड़ जाती है, वो भी दिल्ली में। बाकी इस बाइक के ओनर प्राइस के बारे में अगर बात करें ना तो यहाँ पर वन लाख एटी थाउज़ेंड के आसपास का इस बाइक का ओनर प्राइस होने वाला है। तो इस साल आप में से कौन कौन इस बाइक को परचेज करने वाला है तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और हमारे इस चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।